प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का अपने चैनल पर स्वागत है, वंदन है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं प्रोनाउन। इसके पहले पांच पांच टॉपिक पढ़ाए जा चुके हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी टॉपिक्स के लिंक दिए गए हैं, आप लोग वहां पर जा कर के देख सकते हैं। तो चलिए आज हम लोग बात करने वाले हैं प्रोनाउन की। प्रोनाउन क्या होते हैं, तो यहाँ पर डेफिनेशन के बारे में अगर हम लोग बात कर लें, ठीक है, तो a pronoun is a word which is used in the place of noun, यानी कि प्रोनाउन वे शब्द होते हैं जिनका प्रयोग हम noun के स्थान पर करते हैं। जैसे यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि Mukesh will not come today, ठीक है, because he was ill. Mukesh आज नहीं आ सकता है, because माने क्योंकि, ही माने वह, is ill यानी वह बीमार है। तो वह का प्रयोग हमने मुकेश के जगह पर किया। यहाँ पर हम ये भी लिख सकते थे because Mukesh is ill, ठीक है, तो मुकेश की जगह पर हमने ही का प्रयोग किया। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ही हमारा हो जाएगा प्रोनाउन, ठीक है, ही क्या हो जाएगा, प्रोनाउन हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमने ही का प्रयोग किसके स्थान पर कर लिया है, मुकेश के स्थान पर कर लिया है। मुकेश क्या होता है, हमारा noun होता है, और ही क्या हो गया, मुकेश की जगह पर प्रयोग किया गया है, तो ये हमारा क्या हो गया, प्रोनाउन हो गया, ठीक है। प्रोनाउन को हिंदी में सर्वनाम बोला जाता है, ठीक है, प्रोनाउन को क्या बोला जाता है, सर्वनाम बोला जाता है। अब बात कर लेते हैं कि प्रोनाउन के कितने प्रकार होते हैं। तो प्रोनाउन के नौ प्रकार होते हैं, यानी नौ प्रकार के प्रोनाउन कुल होते हैं। पहला प्रकार हो गया पर्सनल प्रोनाउन, जिसको पुरुषवाचक सर्वनाम बोला जाता है। दूसरा हो गया रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, जिसको निजवाचक सर्वनाम बोला जाता है। तीसरा हो गया इम्फैटिक प्रोनाउन, यानी दृढ़ता सूचक सर्वनाम हो गया। चौथा हो गया रेसिप्रोकल प्रोनाउन, यानी परस्पर वाचक सर्वनाम हो गया। आगे डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, ये हो गया हमारा संकेतवाचक सर्वनाम हो गया। आगे इंटरोगेटिव प्रोनाउन, ये हो गया हमारा प्रश्नवाचक सर्वनाम हो गया। आगे हो गया इनडेफिनिट प्रोनाउन, ये हो गया अनिश्चयवाचक प्रोनाउन हो गया। और इसके आगे हो गया डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन, ये विभाग सूचक सर्वनाम हो गया। आगे है रिलेटिव प्रोनाउन, ये संबंध सूचक प्रोनाउन है। तो ये आप सभी को ये जितने भी हमारे टोटल नाम है, ठीक है, टोटल कितने हैं, नौ हैं, इन सभी को याद रखना है, क्योंकि ये नाम पेपर में कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि प्रोनाउन के कितने प्रकार होते हैं। तो प्रोनाउन के नौ प्रकार होते हैं। अब प्रोनाउन के प्रकार भी आपको याद रखना है। पहला प्रोनाउन हमारा कौन सा, personal pronoun, reflexive pronoun, emphatic pronoun, reciprocal pronoun, demonstrative pronoun, interrogative pronoun, indefinite pronoun, distributive pronoun और रिलेटिव प्रोनाउन। ये सभी प्रोनाउन का नाम आप सभी को याद रखना है। और आपको डेफिनेशन समझ में आ गए। Pronoun, pronoun are those word which is used in the place of noun, ठीक है, यानी प्रोनाउन ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनका प्रयोग हम noun के स्थान पर करते हैं, तो वे क्या कहलाते हैं, प्रोनाउन कहलाते हैं, ठीक है।
चलिए अब हम लोग यहाँ पर एक एक जो भी हमारा पार्ट है इन सभी पार्ट के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं कि आखिर में ये पार्ट की डिफिनेशन क्या होती है, इसका मतलब क्या हो जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए तो अगला हमारा इसमें नंबर एक है, ठीक है, पर्सनल pronoun. पर्सनल pronoun, ठीक है, इस सर्वनाम से पुरुष, स्त्री या वस्तु प्रकट होती है, यानी पुरुषवाचक सर्वनाम होता है तो इससे क्या हो जाती है, किसी पुरुष का बोध होता है या स्त्री या फिर किसी वस्तु का बोध होता है। जैसे, ठीक है, I am a student, मैं विद्यार्थी हूँ। यहाँ पर क्या है, यू आर ए टीचर, तुम अध्यापक हो। वी प्लेड क्रिकेट, <clears throat> हमने क्रिकेट खेला। They will go to Agra, वे आगरा जाएंगे। ही पास द एग्जामिनेशन, वह परीक्षा में सफल हो गया है। ही फेल्ड द एग्जामिनेशन, वह परीक्षा में असफल हो गई है, ठीक है। सी था तो यहाँ पर हो गई रहेगा, ठीक है। आगे, इट ड्रैंक वाटर, उसने पानी पिया। It is a comfortable chair, यह एक आरामदायक कुर्सी है। तो उपयुक्त वाक्यों में जो आई आया है, you, we, they, she, he, it का प्रयोग पर्सनल pronoun की तरीके से किया गया है। इट का प्रयोग पक्षियों, जानवरों और वस्तु के लिए किया गया है। इट का प्रयोग आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि दो जगह इट का प्रयोग हुआ है। तो जहाँ पर, ठीक है, जहाँ पर कोई भी हमारा सब्जेक्ट नहीं होता वहाँ पर इट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो इट का प्रयोग पक्षियों, व-, जानवरों और वस्तु के लिए किया गया है तथा निर्जीव वस्तुओं के लिए भी किया गया है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पर्सनल pronoun, यानी इससे पुरुष या फिर स्त्री का बोध होता है। जैसे मैं, मैं विद्यार्थी हूँ, ठीक है, मैं विद्यार्थी हूँ, तुम अध्यापक हो, ठीक है। तो मैं, तुम, हम, वे, ठीक है, यह, वह, ये सभी क्या हो जाते हैं, पर्सनल pronoun के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अब पर्सनल pronoun के कुछ पार्ट होते हैं, इनके पार्ट के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो पर्सनल pronoun के तीन पार्ट होते हैं। पहला पार्ट हो गया फर्स्ट पर्सन, दूसरा पार्ट हो गया सेकंड पर्सन, तीसरा पार्ट हो गया थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन को उत्तम पुरुष बोला जाता है, हिंदी की बात करें तो। सेकंड पर्सन को मध्यम पुरुष बात बोला जाता है और थर्ड पर्सन को अन्य पुरुष बोला जाता है, ठीक है। तो पर्सनल pronoun तीन पार्ट में डिवाइड हो गया। पहला हो गया फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। अब बात कर लेते हैं कि फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन में क्या-क्या चीज़ आती है। तो फर्स्ट पर्सन में इसका प्रयोग बात करने वाले के लिए होता है, जैसे मैं और हम, ठीक है, मैं और हम फर्स्ट पर्सन के अंतर्गत आता है, यानी आई और वी, ठीक है, ये फर्स्ट पर्सन के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा।
आई और वी किसके अंतर्गत आता है? फर्स्ट पर्सन के अंतर्गत आता है। आगे बात कर लें सेकंड पर्सन की, तो सेकंड पर्सन के अंतर्गत सुनने वाला आता है। यहाँ पर बोलने वाला आता था, यहाँ पर सुनने वाला आएगा। सुनेगा कौन? तुम सुनोगे, तुम सुन रहे हो ना, तो इसमें क्या हो जाएगा? यू हो जाएगा। यू क्या होता है? सेकंड पर्सन में आता है, ठीक है। आई और वी फर्स्ट पर्सन, बोलने वाला, मैं बोलूँगा या हम बोलेंगे, ठीक है। तुम सुनोगे तो तुम का है, किस में आ गया? सेकंड पर्सन में आ गया, ठीक है। चलिए आगे, आगे देख लेते हैं। जब, ठीक है, यू का प्रयोग हो, छोटे व्यक्ति के लिए किया जाता है तो उसका अनुवाद तुम होता है, और जब यू का प्रयोग बड़े व्यक्ति के लिए किया जाता है तो वहाँ पर क्या हो जाता है? आप होता है। तो तुम और आप की जगह पर दोनों में यू ही लगता है, लेकिन अगर बड़ा है तो वहाँ पर उसका मतलब आप होगा, अगर छोटा है तो वहाँ का मतलब तुम होगा। जैसे you are a good boy, तुम एक अच्छे लड़के हो। You taught us English, ठीक है, अब इंग्लिश हमसे बड़ा ही तो सिखाएगा, आपने हमें अंग्रेजी पढ़ाई थी, ठीक है, आपने हमें अंग्रेजी पढ़ाई थी, दोनों की जगह पे यू लगा है, लेकिन पहले वाला छोटे के लिए कहा गया तो यहाँ पर हिंदी में तुम हो गया, और दोबारा वाला बड़े के लिए कहा गया तो यहाँ पर हो गया आप, आपने, ठीक है। चलिए थर्ड पर्सन की बात कर लेते हैं। तो थर्ड पर्सन में इसका प्रयोग उस व्यक्ति या वस्तु या जानवर या पक्षी के लिए होता है जिसके विषय में बात किया जाए, यानी जिसके विषय में कुछ कहा जाए वहाँ पर, ठीक है, क्या हो जाता है? थर्ड पर्सन हो जाता है, ठीक है। जैसे मैं कह रहा हूँ तुम सुन रहे हो, तो किसके बारे में कह रहा हूँ? उसके बारे में कह रहा हूँ, वह। तो थर्ड पर्सन में क्या आ जाएगा? ही, सी, इट, दे। ये तीनों शब्द क्या होते हैं? सुनने वाले होते हैं। पहले फर्स्ट पर्सन बोलने वाला, सेकंड पर्सन सुनने वाला, और थर्ड पर्सन के बारे में कहने वाला, ठीक है। तो थर्ड पर्सन इसके बारे में कहा जाता है, तो इसके अंदर का चार शब्द आ जाएंगे, ही, सी, इट, दे, ठीक है। ये सब क्या हो जाते हैं? थर्ड पर्सन हो जाता है, ठीक है। किसमें आ जाते हैं? थर्ड पर्सन में आ जाते हैं। चलिए आगे, ही का प्रयोग सिंगुलर नंबर या फिर मैस्कुलिन जेंडर के लिए किया जाता है। सिंगुलर नंबर माने एक वचन, मैस्कुलिन जेंडर माने मेल के लिए किया जाता है, ठीक है। सिंगुलर नंबर माने एक वचन, जैसे कुर्सी एक वचन, चेयर, बॉय एक, ठीक है, बॉल, बॉल एक वचन है, नंबर सिंगुलर नंबर है। मैंने इसके पहले आप सभी को पढ़ाया है सिंगुलर नंबर, प्लूरल नंबर, तो आप लोगों ने नहीं देखा है तो वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ पर जाकर के आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो ही का प्रयोग सिंगुलर नंबर के लिए किया जाता है, एक वचनकर्ता के लिए किया जाता है, और मैस्कुलिन जेंडर यानी कि जो मेल होता है, यानी पुरुषवाचक में ही का प्रयोग किया जाता है। अब सी का प्रयोग कहाँ होता है? सी का प्रयोग होता है सिंगुलर नंबर में प्रयोग होता है, यानी बहुवचन में प्रयोग होता है, ठीक है, और ये फेमिनिन जेंडर में होता है, ठीक है।
चलिए, इट का प्रयोग कहाँ होता है? सिंगुलर नंबर में ही होता है, ठीक है, सिंगुलर नंबर में होता है और न्यूटर जेंडर में किया जाता है। तो देखिए सी का प्रयोग सिंगुलर नंबर एक ही वचन में होगा, लेकिन फेमिनिन जेंडर में होगा, यानी कि फीमेल में होगा। जैसे, जैसे लड़की, ठीक है, तो इसके जगह पर क्या लगा देंगे? सी लगा देंगे, है ना, क्या लगा देंगे? सी लगा देंगे। आगे इट का प्रयोग भी सिंगुलर नंबर एक वचन में होता है, लेकिन न्यूटर जेंडर में होता है, ठीक है, न्यूटर जेंडर, हमने आप सभी को जेंडर पढ़ाया है, ठीक है, जेंडर पढ़ाया है, तो वहाँ से आप लोग समझ लीजिए, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए दे का प्रयोग कब होता है? प्लूरल नंबर में होता है, बहुवचन में होता है। जैसे वे सब आ रहे हैं, ठीक है, वे सब आ रहे हैं, दे आर कमिंग, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया? वे सब, यानी वे बहुत ज़्यादा हो गए तो प्लूरल नंबर हो गया, ठीक है, तो ये सभी क्या हो गए हमारे दे का प्रयोग हो जाएगा। तो ठीक है, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन के बारे में सीख लिया। अब यहाँ पर हम लोग सीखेंगे टेबल, पूरी टेबल से, टेबल के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। आई, आई नॉमिनेटिव केस में यानी कर्ता कारक में होता है आई, और कर्म कारक में मी हो जाता है, यानी कि नॉमिनेटिव केस में कर्ता कारक में क्या है? आई रहेगा, और ऑब्जेक्टिव केस में क्या हो जाएगा? मी हो जाएगा। पॉसेसिव केस में, ठीक है, पॉसेसिव केस में क्या हो जाएगा? माई और माइन हो जाएगा। आगे आएगा कन्वर्ट करने के लिए, तो वहाँ पर हम लोग ये सारे का यूज सीखेंगे। वी नॉमिनेटिव केस में वी ही रहता है और पॉसेसिव केस सॉरी ऑब्जेक्टिव केस में अस हो जाता है, वी का अस कन्वर्ट। ये पैसिव वॉइस में आप लोग चेंज करना सीखेंगे, तो यहाँ पर आज सीखें और वहाँ पर पैसिव वॉइस में आप लोग पूरा सिखा दूंगा वहाँ पर कैसे चेंज किया जाता है, ठीक है। और पॉसेसिव केस में क्या हो जाएगा? वी और अस हो जाएगा, ठीक है, आवर और अस हो जाएगा। आगे यू, यू ही रहेगा, यू रहे, ही रहेगा, और पॉसेसिव केस में योर और योर्स हो जाएगा, ठीक है। ही को ही रखेंगे और इसका ऑब्जेक्टिव बनेगा तो हिम हो जाएगा, और इसके पॉसेसिव केस में क्या रहेगा? हिज ही रहेगा, ठीक है। आगे सी, सी रहेगा नॉमिनेटिव केस में, ठीक है, और ऑब्जेक्टिव केस में हर हो जाएगा, और पॉसेसिव केस में हर और हर्स हो जाएगा, ठीक है। इट को इट ही रखेंगे, इट ही रखेंगे ऑब्जेक्टिव केस में भी, और पॉसेसिव केस में क्या हो जाएगा? इट्स हो जाएगा। दे, दे यहाँ पर ऑब्जेक्टिव केस में देम हो जाता है और दियर या दियर्स हो जाता है, ठीक है। ये हमारे कुछ टेबल्स थी, ठीक है। ये पर्सनल, पर्सिव सॉरी, पर्सनल प्रोनाउन के कारक से संबंधित कुछ जानकारियाँ थी, आप लोग याद कर लीजिए। अभी आगे जब पैसिव वॉइस आएगा वहाँ पर आप सभी को पूरा समझा दिया जाएगा किस तरीके से इंटरचेंज होता है, किस तरीके से चेंजिंग किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। यहाँ पर कुछ नोट रखा है मैंने, नोट क्या है ध्यान दीजिए। आई के साथ माई, ठीक है, आई के साथ माई माइन का प्रयोग किया जाता है। वी के साथ में आवर और आवर्स का प्रयोग किया जाता है। यू के साथ में यू और योर्स का प्रयोग किया जाता है। सी के साथ में हर और हर्स का प्रयोग किया जाता है। दे के साथ में दियर और दियर्स का प्रयोग होता है। लेकिन ही के साथ में हिज और इट के साथ इट्स का ही प्रयोग होता है, ठीक है। जैसे उदाहरण देख लें, जैसे दिस इज माइन, ठीक है, this, uh, this book is mine, ये क्या प्रोनाउन के तरीके से है। अब दैट इज योर्स, ये किसकी है, आपकी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लग गया, दैट इज योर्स, तो ये प्रोनाउन के तरीके से हो गया। आगे बात कर लेते हैं, आई रिस्पेक्ट माई टीचर्स, ठीक है, मैं अपने अध्यापक की रिस्पेक्ट करता हूँ, ठीक है, तो एडजेक्टिव की तरह है, ठीक है। तो आई की जगह पे क्या हो गया, वी, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, वी हेल्प आवर फ्रेंड्स, ठीक है, वी हेल्प आवर फ्रेंड। तो इसी तरीके से होगा, ठीक है। अभी आगे जब आएगा तो मैं इंटरचेंज आप सभी को समझा दूंगा। आप सभी को प्रोनाउन के पार्ट याद रखने हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है, ठीक है। कौन सा प्रोनाउन है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है। यहाँ पर अगर बात कर लिया जाए तो पर्सनल प्रोनाउन फॉर्म जैसे my, your, our, him, her, them में सेल्फ या सेल्फ जोड़ करके रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन बनाया जाता है। यानी माई में सेल्फ जोड़ दे तो माई सेल्फ, ठीक है, your self, your self, our self, तो ठीक है, यानी कि जो पर्सनल प्रोनाउन है उसमें सेल्फ लगा दो तो क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हो जाएगा। जैसे यहाँ पर देखेंगे, जैसे माई है, पर्सनल प्रोनाउन है, इसमें सेल्फ लगा दिया तो माई सेल्फ हो गया। अब ये क्या हो गया हमारा, ठीक है, एक व्यक्ति के लिए हो गया, ठीक है, किसके लिए हो गया, एक व्यक्ति के लिए हो गया। तो जब सेल्फ लग जाए पर्सनल प्रोनाउन में, सेल्फ से लग जाए, ठीक है, ये दो वर्ड, ये दो वर्ड अगर लग जाते हैं तो क्या हो जाता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हो जाता है। हिम सेल्फ, तो हिम सेल्फ एक व्यक्ति के लिए हो गया, आवर सेल्फ एक से अधिक व्यक्तियों के लिए हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग समझ रहे हैं ना, जब सेल्फ या सेल्फ से लग जाए तो वहाँ पर क्या हो जाता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हो जाता है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, ठीक है। तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन वह सर्वनाम है जिसमें प्रकट हो कि कार्य का प्रभाव कर्ता पर ही पड़ता है, अन्य किसी व्यक्ति पर नहीं पड़ता है। यानी कि in a reflexive pronoun that action done by the object turns back upon it. Example के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। लिखा है द बॉयज हिम, ठीक है, द बॉयज हिड देमसेल्फ, लड़कों ने अपने को छिपा लिया, ठीक है। तो इसका प्रभाव किस पे पड़ा, केवल कर्ता पे पड़ा, यानी कि देमसेल्व्स, यानी कि खुद को छिपा लिया, ठीक है। तो ये इसका प्रयोग किस पर पड़ा, कर्ता पर पड़ा, यानी कि अब सब्जेक्ट पर पड़ा, यानी सब्जेक्ट क्या है, द बॉय है, ठीक है, तो इस पर पड़ा और किसी भी चीज़ पर नहीं पड़ा। आगे the old man hanged himself, बूढ़ा व्यक्ति ने स्वयं को फांसी लगा लिया। तो ठीक है, हिमसेल्फ माने खुद को, खुद कौन, ओल्ड मैन। तो ठीक है, चेंज किसमें हो, प्रभाव किस पे पड़ रहा है, कर्ता पे पड़ रहा है, ठीक है। तो जब कर्ता पे प्रभाव पड़े और किसी दूसरे पर प्रभाव ना पड़े तो वहाँ पर ठीक है सेल्फ लगा लो तो क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हो जाएगा, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं। I covered myself with a blanket, मैंने अपने आ, मैंने अपने आप को कंबल से ढक लिया, ठीक है। तो ठीक है, माई सेल्फ के वजह से, ठीक है, किस पर प्रभाव पड़ रहा है, मैं पर, यानी आई पर प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हो गया, ठीक है। माई में क्या लग गया, माई सेल्फ हो गया, ठीक है। माई में क्या हो गया, माई सेल्फ हो गया। द ओल्ड है, ठीक है, द ओल्ड मैन जो है, ठीक है, ये आदमी है, ही है, तो ही के लिए हिम, और हिम में हमने क्या लगा दिया, हिम सेल्फ लगा लिया, ठीक है। तो जब हम लोग पर्सनल प्रोनाउन में सेल्फ या सेल्फ लगा देते हैं तो क्या हो जाता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे है इम्फेटिक प्रोनाउन, ठीक है। आगे क्या है, इम्फेटिक प्रोनाउन। चलिए इम्फेटिक प्रोनाउन क्या होते हैं, इनके बारे में बात कर लेते हैं। तो जिन शब्दों का प्रयोग रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन की तरह होता है उन्हीं शब्दों का प्रयोग इम्फेटिक प्रोनाउन की तरीके से भी होता है, ठीक है। यानी इम्फेटिक प्रोनाउन का प्रयोग दृढ़ता, इम्फेटिक, देखिए एम्फेटिक मतलब क्या होता है, एम्फेटिक मतलब होता है दृढ़ता प्रदान करना, दृढ़ता प्रकट करने वाले शब्द, शब्द, ठीक है। और इनका प्रयोग भी रिफ्लेक्सिव के तरीके से होता है, यानी रिफ्लेक्सिव और एम्फेटिक दोनों एक ही तरीके से होते हैं, बस इसके अंतर्गत दृढ़ता प्रकट करने वाले होते हैं। जैसे ठीक है, I myself will done it, ठीक है, या I will done it myself, यानी मैं स्वयं कर लूँगा, ठीक है, मैं इसे स्वयं करूँगा। तो इस शब्द से क्या बताया जा रहा है, दृढ़ता प्रदान किया जा रहा है। अब माई सेल्फ आप लोग कहेंगे क्या है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है, बट यहाँ पर इसका प्रयोग दृढ़ता प्रदान करने के लिए, यानी सेंट में दृढ़ता प्रदान किया जा रहा है सेंटेंस में, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इम्फेटिक प्रोनाउन हो जाएगा, यानी ये किसके अंतर्गत आ जाएगा, इम्फेटिक प्रोनाउन के अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है। आगे और एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। देखिए लिखा है कि ही हिमसेल्फ सेज सो, वह उसने स्वयं ही ऐसा कहा था, ठीक है, उसने स्वयं ही ऐसा कहा था, तो यह दृढ़ता प्रदान कर रहा है, ये कंफर्म कर रहा है, तो ठीक है। तो यहाँ पर जो हिमसेल्फ लगा है वो कौन सा हो जाएगा, इम्फेटिक प्रोनाउन हो जाएगा। बस इतना याद रखिएगा, इम्फेटिक का मतलब होता है दृढ़ता, ठीक है, इम्फेटिक का मतलब होता है दृढ़ता प्रदान करना। आगे शी हरसेल्फ सेज सो, वह स्वयं से ही कहा कहती है, ठीक है, वह स्वयं से ही ऐसा कहती है, तो वह दृढ़ता प्रदान करती है। जैसे मैं भी कुछ कह दूं आप सभी को, जैसे डेट पेपर आज होना है, मैं कह दूं आज पेपर होगा, यानी मैं स्वयं से कहा है, ठीक है। तो अगर मेरे लिए कहोगे तो हिमसेल्फ, ठीक है, या हर सेल्फ, ठीक है, तो क्या हो जाएगा वहां पर, इम्फेटिक प्रोनाउन हो जाएगा, ठीक है, इम्फेटिक प्रोनाउन। आगे आगे उदाहरण समझिए, they themselves admitted their guilt, उसने स्वयं ही अपने अपराध को स्वीकार कर लिया था, ठीक है, यह दृढ़ता प्रदान कर रहा है, तो देमसेल्फ क्या हो गया यहाँ पर, इम्फेटिक प्रोनाउन हो गया, ठीक है। चलिए, it was told so by the teachers himself, ठीक है, मास्टर साहब द्वारा स्वयं ही ऐसा कहा गया था, तो यह दृढ़ता प्रदान कर रहा है, तो जो हिमसेल्फ का प्रयोग हुआ है वो दृढ़ता प्रदान करने के लिए हुआ है, ठीक है, दृढ़ता प्रदान करने के लिए हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ गया, इम्फेटिक प्रोनाउन और रिफ्लेक्टिव प्रोनाउन में दोनों में डिफरेंस कैसे होता है, ठीक है। चलिए रेसिप्रोकल प्रोनाउन, देखिए अगर आपको कोई भी समझ में नहीं आएगा कोई भी चीज़, आप, आप लोग हमसे, ठीक है, तो कमेंट में कमेंट करके पूछ सकते हैं, दोबारा हम आप सभी को डिस्कस कर देंगे अगले दिन, लेकिन दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपको, ठीक है। पढ़ाई है, पढ़ाई के तरीके से करा जाए। जो हमारे सेकंड सेमेस्टर वाले स्टूडेंट हैं इंग्लिश, ठीक है, बहुत अच्छे से आप सभी की तैयार करा दूंगा, बस आप लोग पढ़ते रहिए। और वीडियो की पीडीएफ भी अवेलेबल है, वीडियो ख़त्म होने के बाद में आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, टेलीग्राम ग्रुप की लिंक नीचे दिया गया है, वहाँ पर आप सभी को पीडीएफ सेंड करा दिया जाएगा, ठीक है। वहीं पर पीडीएफ आपको पड़ी रहेगी, आप लोग पीडीएफ भी ले सकते हो, उसको उसको देख करके अच्छे तरीके से अपनी स्टडी कर सकते हैं। चलिए रेसिप्रोकल प्रोनाउन के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो सर्वनाम दो प्रोनाउन से मिलकर के बने और परस्पर संबंध करें, ठीक है, तो वो क्या कहलाते हैं, रेसिप्रोकल। यानी वह प्रोनाउन जो दो प्रोनाउन से मिलकर के बने होते हैं, ठीक है, दो प्रोनाउन से मिलकर बने, वे क्या कहलाते हैं, रेसिप्रोकल प्रोनाउन कहलाते हैं, ठीक है, परस्परवाचक सर्वनाम कहलाते हैं, ठीक है। चलिए जैसे एग्जाम्पल पे, the two brothers loved each other, ठीक है, the two brothers loved each other. आगे these three friends helped one and other. तो यहाँ पर बात समझेंगे, इन वाक्यों में जो यूज हुआ ईच और अदर का, वन और अनदर का, ठीक है, का प्रयोग परस्पर वाचक सर्वनाम यानी रिफ्लेक्स सॉरी रेसिप्रोकल प्रोनाउन के तरीके से हुआ है। यानी दो प्रोनाउन को ईच और अदर दोनों को आपस में मिला दिया गया, जिससे क्या बन गया हमारा रेसिप्रोकल प्रोनाउन बन गया है, ठीक है। जैसे ईच अदर दो ही शब्द हुए, ठीक है, इनका प्रयोग रेसिप्रोकल प्रोनाउन के तरीके से किया गया है। ये शब्द याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्या फिर से समझ लीजिए, तो ईच अदर और वन अनदर एक ही दोनों ऐसे शब्द हैं जिसका प्रयोग रेसिप्रोकल प्रोनाउन के तरीके से होता है। तो अब इसमें केवल दो ही याद करना है आप सभी को, ठीक है, केवल दो याद कर लीजिए, ये दोनों वर्ड याद कर लीजिए, पर रेसिप्रोकल आपको याद हो गया है। आगे बात कर लेते हैं, रेसिप्रोकल प्रोनाउन का प्रयोग ऑब्जेक्टिव केस में होता है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव केस में होता है। चलिए अभी आगे जब केस पढ़ाऊंगा मैं आप सभी को, केस पढ़ाऊंगा तो वहाँ पर ऑब्जेक्टिव केस के बारे में बताऊंगा आप सभी को कि ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है। थोड़ा सा यहाँ पर जानकारी देता हूँ। ऑब्जेक्ट की जगह पर जो लिखा जाता है वो ऑब्जेक्टिव केस होता है, ठीक है। ऑब्जेक्ट की जगह पर जो लिखा जाता है वो ऑब्जेक्टिव केस होता है, याद रखिएगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं। ईच अदर का प्रयोग दो व्यक्तियों के लिए होता है, ठीक है। ईच अदर का प्रयोग दो व्यक्तियों के लिए होता है और अनदर का प्रयोग दोनों, ठीक है, दो से अधिक व्यक्ति के लिए होता है, ठीक है। ईच अदर माने दो व्यक्ति और वन अनदर एक या एक से अधिक, ठीक है, तो यहाँ पर अधिक व्यक्तियों के लिए हो गया, ठीक है। तो ये रेसिप्रोकल प्रोनाउन हो गया, आप सभी को समझ में आ गया, ठीक है। तो आज का वीडियो केवल यहीं तक रखेंगे, ठीक है। आगे आने वाले दिनों में इसके आगे वाला प्रोनाउन भी चलेंगे, ठीक है। जो इसके आगे वाले प्रोनाउन है, पांच प्रोनाउन, इस सभी को चीज़ को बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आप सभी को रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर कर दीजिएगा सभी लोगों तक, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ठीक है, जिससे कि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप सभी तक पहुंचाई जा सके, ठीक है। तो चलिए लेता हूं आपसे अलविदा, फिर मिलूंगा अगले दिन, तब तक के लिए गुड बाय।